प्रेम मूर्ति पूज्य संत श्री प्रेम भूषण जी महाराज की कृपा पात्र पूज्य श्री राजन जी महाराज के श्री मुख से नौ दिवसीय श्री राम कथा का आयोजन किया गया है। कथा 16 दिसंबर 2022 से 24 दिसंबर 2022 नागराज ग्राउंड काली माता मंदिर के निकट खड़गांव रोड वाड़ी nagpur में रखी गई है। अतः आप सभी बंधुओं से विनम्र अनुरोध है कि अपना बहुमूल्य समय निकालकर श्री राम कथा के निमित्त उक्त अवसर पर पधार कर कार्यक्रम को सफल कर हमें अनुग्रहित करें। 16 दिसंबर 2022 प्रातः 10 बजे कलश यात्रा बांके बिहारी मंदिर साहू लेआउट से कथा स्थल नागराज ग्राउंड काली माता मंदिर के निकट खड़गांव रोड वाड़ी के लिए प्रस्थान करेगी। आप सभी से विनम्र निवेदन है कि कलश यात्रा में सहभागी हो करके अपना जीवन धन्य करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार। आयोजन समिति के पदाधिकारी सुनील पांडे, नरेंद्र मिश्रा, डॉक्टर ब्रजेश मिश्रा, भास्कर मिश्रा, पंकज मिश्रा, योगेश चौबे, राजेश द्विवेदी, रामनारायण मिश्रा, ओम प्रकाश मिश्रा आदि आयोजक पदाधिकारियों ने कथा महोत्सव को सफल बनाने हेतु नियोजन प्रस्तुत कर सभी क्रियाशील होकर सहकार्य का आह्वान किया। इस कथा को श्रवण करने वाली nagpur व ग्रामीण क्षेत्र के लोग बड़ी संख्या में उपस्थित रहकर कथा को सफल बनाने का हम पदाधिकारी विनम्र निवेदन करते हैं।
सभी भाइयों को जय श्री राम। जैसा कि वाड़ी नगर परिषद के अंदर में पहली बार इतनी भव्य राम कथा श्री पूजनीय श्री राजन जी महाराज के मुखार बिंदु से होने जा रही है। हम सभी नगरवासियों से, सभी शहरवासियों से, वाड़ी नगर परिषद के सभी लोगों से, nagpur शहर के लोगों से आह्वान करता हूं कि 16 दिसंबर 2022 को कलश यात्रा चालू होगी और प्रांगण तक आएगी और 16 दिसंबर को ही 3 बजे से कथा का प्रारंभ होगा, शाम को 6 बजे तक चलेगा और 24 दिसंबर 2022 को कथा का समापन और महाप्रसाद होगा। हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से आह्वान करते हैं कि श्री राम कथा में आएँ और अपने तन मन बल धन जो भी है कथा में अर्पित करें और श्री राम कथा की अच्छे ढंग से सुने। यही हमारी सभी गांववासियों से, शहरवासियों से, देशवासियों से प्रार्थना और विनती है। जय श्री राम।
सादर जय सिया राम और प्रणाम। आदर्श सेवा समिति द्वारा आयोजित श्री राम कथा 16 दिसंबर से 24 दिसंबर तक रोज 3 बजे से 6 बजे तक रहेगी। कथावाचक श्री प्रेम भूषण महाराज के कृपा पात्र श्री राजन जी महाराज द्वारा यह श्री राम कथा गाई जाएगी। और सभी से अपील है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कथा में आकर के और कथा का लाभ उठाएं।
आदर्श समिति द्वारा आयोजित राम कथा का शुभारंभ 16 दिसंबर से होने जा रहा है, जिसमें पहले कतल कलश यात्रा 16 तारीख को अपना बांके बिहारी मंदिर प्रांगण से निकल करके काली माता मंदिर ग्राउंड के पास में, नाग ग्राउंड के पास में यहाँ पर आएगी और उसी दिन से महाराज राजन जी का कथा शुरू होगी। हम सभी से विनम्र प्रार्थना करते हैं कि आप सभी इस कार्यक्रम में उपस्थित हों, कथा का पुण्य लाभ लें और अपने भाग्य का उदय करें। और यह प्रथा, यह कथा जो हमारे प्रांगण में होने जा रही है वाड़ी में, यह सभी के कर्म फलों का उदय हुआ है, जिसकी वजह से पुण्य लाभ लें और उनके पुण्यों से इसमें उनको बहुत ही फ़ायदा होगा, हमारा समाज जागृत होगा और हमारे देश, प्रदेश और हमारे वाड़ी क्षेत्र के लिए बहुत सौभाग्य की बात है। सभी तन मन धन से इसमें सहयोग करें और इस कथा को सफलता के शिखर पर ले जाएं, यही सबसे विनम्र निवेदन है। जय सिया राम।
वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।